यूपी के रामपूर में विदेश बेजने के नाम पर बेरोजगार के साथ धोका धड़ी करने का मामला सामने आया है गरीब लोगों की अच्छी नौकरी और हजारे रुपे की सैलरी का लालस देकर एजेंट पैसा लूट रहा था और यूपको को बंदुआ मजदूर बनाकर विदेश में छोड़ दिया जा रहा था मामला रामपूर के थाना गंच्छेत्र के चप्टा कॉलोनी का है जो हैं गरीब यूवक को मौल में नौकरी के बहाने ले गए और अब यूवक वहां रोड पर सोने को मचबूर है जिसके पीडित माने मीडिया के जरिये इंसाफ की गवार लगा ही है अब बच्चों को नौकरी का 30,000 रुपे का लालिज दे को उनने मुझे फशाया एक लागता सब्सार रुपे लिये अब यहां से फरा रहेगा और बच्चा मेरा वाकाग दिनी लगा वाद दलालों के हाथ मुन्ने मेरे बच्चा का दे दिया अब बच्चा मेरा ने रूम तुम्हें क्या लालिज दिएगनी अटिग मुझे निकालती है, बच्चा दर कि दोने मुझा भा रहें हो जाती हुएसा को भी तुम्हें क्या लालाज दिया गए थीजमित रही है तर्वन हम पता ने चल दे कर देखना निशी चेम्पार दिईको यहां पटकी बच्चे कर से बच्चे को वाविजा पक्का करा ना जूट बोल कि लेख दिया हूँ और बच्च नम्हास आया उससे कहता है कि आड़ सुझ आड़